पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। स्वागत है आपका Money Central में। मेरे साथ स्टूडियो में खबरों के विश्लेषण के लिए Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी आ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू करें उससे पहले आपको बताते हैं आज कौन सी बड़ी खबरें शामिल हैं हमारे इस खास कार्यक्रम में। Monsoon से शुरुआत करेंगे रोज की तरह। Monsoon की स्थिति का क्या होगा खरीफ की फसलों पर असर, ये पहली खबर होगी हमारी। MSME के कर्ज को NPA करना होगा मुश्किल, सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया। क्या आया ये समझेंगे। UPI से कर्ज देने की तैयारी, क्या यहीं से निकलेगा UPI पर चार्ज लगाने का भी रास्ता, ये समझेंगे। सिर्फ मुनाफे का कारोबार कैसे करेंगी बीमा कंपनियाँ, सरकार ने तो दो टूक कह दिया सरकारी बीमा कंपनियों को कि केवल वो काम कीजिए जिसमें मुनाफा हो, घाटे वाले कारोबार से बाहर आ जाइए। कौन से वो कारोबार हैं जिसमें सिर्फ मुनाफा होगा, ये जानेंगे। फिर दिन की बड़ी खबर, दुनिया भर के शेयर बाजारों में मचा हाहाकार, क्या वजह है? युद्ध वजह है, मंदी वजह है, अमेरिका वजह है, जापान वजह है। पूरी दुनिया इस समय हाहाकार में फंसी हुई है। क्या कुछ ऐसा हो रहा है ये समझेंगे। और एमपीसी की बैठक से क्या निकलेगा, बांग्लादेश की तबाही, इसके अलावा जीएसटी पर चर्चा, तमाम और भी खबरें हैं, लेकिन शुरुआत Monsoon के साथ। देश में अगस्त की शुरुआत Monsoon की भारी बरसात के साथ हुई है, जिस वजह से देश में Monsoon की औसत बरसात का आंकड़ा सामान्य से छह फीसद ऊपर पहुँच गया है। मौसम विभाग के मुताबिक पहली जून से 4 अगस्त तक देश भर में 512.5 मिलीमीटर बरसात दर्ज की गई है, जबकि सामान्य तौर पर चार सौ इक्यासी दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश होती है। हालाँकि देश में सामान्य से ज्यादा बरसात के बावजूद कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर अभी भी बरसात की भारी कमी है, जिसमें पंजाब सबसे अहम है। पंजाब में अब तक सामान्य के मुकाबले चालीस फीसद कम बरसात हुई है। सर, इसकी स्थिति में खरीफ की क्या स्थिति बनती देख रहे हैं आप?
पंजाब का आ, आ, में Monsoon का स्वभाव थोड़ा चौंका रहा है। आमतौर पर पंजाब में हम इस तरीके की परिस्थिति कभी Monsoon में देखते नहीं आए हैं। पिछले वर्षों में अगर लंबे Monsoon के पिछले आंकड़े को या चार्ट को देखा जाए तो पंजाब में कभी डेफिसिट नहीं होता था, क्योंकि पंजाब में आमतौर पर सामान्य बारिश होती थी। लेकिन ये पहला Monsoon है जो अब सामान्य से अधिक हो गया है, सामान्य से अधिक बारिश हो रही है, लेकिन पंजाब में 40 परसेंट का डेफिसिट दिखाई दे रहा है। लेकिन खरीफ की बुआई के मोर्चे से संतोष की खबर है, अच्छी खबर है। खबर यह है कि पैडी की बुआई पिछले साल से करीब करीब पाँच फीसदी ज़्यादा दिखाई दे रही है। पल्सेस की बुआई में 11 परसेंट की बढ़ोतरी दिखाई दे रही है, यानी जो मध्य भारत के हिस्सों में बारिश हुई बाद में उससे पल्सेस की बुआई को मदद मिली है और वहाँ बुआई में बढ़ोतरी हुई है। आ, मोटे अनाजों की बुआई भी ठीक चल रही है। तिलहन की बुआई में बहुत बड़ी बढ़ोतरी नहीं, तीन फीसदी की बढ़ोतरी है।
केवल कॉटन एक ऐसा हिस्सा है, जरूरी फसल है, 8.3 परसेंट की कमी कॉटन में दिखाई दे रही है। शुगर केन की बुआई भी काफ़ी कम, बड़ी बढ़ोतरी नहीं है, केवल एक फीसदी की बढ़त है। लेकिन अगर आप पूरे खरीफ की तस्वीर देखें तो पिछले साल के मुकाबले बुआई की तस्वीर कुल मिलाकर मिला जुलाकर तीन परसेंट ज़्यादा दिखाई दे रही है, यानी पिछले साल से तीन परसेंट ज़्यादा है। पंजाब इस मामले में थोड़ा पिछड़ा हुआ है। <clears throat> अब उत्पादन की स्थिति में ये तो बुआई का आंकड़ा है, उसके बाद उत्पादन कितना होता है और बाद के हफ्तों में अगर ज़्यादा बारिश होती है और बाढ़ किस तरह प्रभावित करती है फसल को, ये आंकड़े हमें इनका इंतजार रहेगा।
सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में कहा है कि बैंकों को किसी MSME इकाई को दिए कर्ज को NPA घोषित करने से पहले MSME इकाई की रीस्ट्रक्चरिंग प्रक्रिया को मान्य करना होगा, क्योंकि कानूनन बैंक ऐसा करने के लिए बाध्य हैं। कोर्ट ने केनरा बैंक से जुड़े एक मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट के फैसले को पलटते हुए यह फैसला सुनाया। क्या मतलब है सर इस निर्देश का?
ये बड़ा महत्वपूर्ण फैसला है और इसलिए आज की दूसरी खबर में हमने इसको रखा है, बल्कि आज की बड़ी खबर है। पहली बार बैंक ने आ, सुप्रीम कोर्ट ने कर्ज के मामले में इस तरह दखल देना शुरू किया। ये दूसरा मामला है। पहला मामला वो था जब विलफुल डिफॉल्टर्स को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बैंकों को निर्देश दिया था कि उन्हें विलफुल डिफॉल्टर्स घोषित करने से पहले उन कर्ज लेने वालों से बात करनी चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो बैंक और जो क्रेडिटर्स हैं उन्हें आ, इन जो कंपनी में चल रहा स्ट्रेस है उसकी पहले पहचान कर लेनी चाहिए। यानी बैंकों को अब नियमित रूप से इस बात की निगरानी करनी होगी कि छोटी इकाई में कहां संकट आ रहा है, कहां उसके भुगतानों में दिक्कत आ रही, और उसके बाद उन्हें NPA घोषित करना होगा। यह नई जिम्मेदारी है। बेंच का, बेला त्रिवेदी के बेंच ने कहा है कि MSME पर बैंक ध्यान रखें और इस बात की जानकारी करें कि बैंक वो कहाँ स्ट्रेस में है। यह थोड़ी थोड़े बैंकिंग के आम आम कामकाज से थोड़ी अलग सी बात है, क्योंकि आमतौर पर बैंक कोई कम MSME कंपनी कैसे काम कर रही है इससे ज़्यादा इस बात पर, पर से चिंतित होते हैं कि उनका समय पर किश्त आ रहा है कि नहीं आ रहा, और एक निर्धारित समय के बाद बैंक बैंक का खाता NPA घोषित कर दिया जाता है कंपनी का, अगर कंपनी ने समय पर कर्ज का भुगतान नहीं किया है। लेकिन अब बैंकों को करीब से इस बात की निगरानी करनी होगी। सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा इसलिए किया है कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी कंपनियों में अगर पहले से ही उन्हें बता दिया जाए MSME कंपनियों को कि उनके उनके वित्तीय संचालन अच्छे नहीं हैं, तो उन्हें उनके कर्ज को NPA होने से रोका जा सकता है।
टैक्स हेवन देशों में बैंक अकाउंट, स्टॉक होल्डिंग्स और ट्रस्ट के बाद अब सरकार की नजर अमीर भारतीयों की विदेशी प्रॉपर्टी पर है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पिछले हफ्ते करीब आधा दर्जन एचएनआई को नोटिस भेजकर उनसे स्विट्जरलैंड और पुर्तगाल में खरीदी गई प्रॉपर्टी के बारे में जानकारी मांगी है। ऐसा पहली बार हुआ है जब उन देशों में प्रॉपर्टी खरीद के बारे में पूछताछ की गई है। अब तक रियल्टी निवेश के लिए टैक्स अथॉरिटी की रडार से बाहर थी। सर, ये किस तरीके की डील्स हैं और क्यों ये रडार पर आई हैं?
शुभम, हम इसमें अगर आप चाहें तो एक पिछले इकोनॉमी का संदर्भ ले सकते हैं जिस पर हमने विस्तार से चर्चा की थी कि भारत में जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं, फैमिली ऑफिसेज हैं, जिनके पास अब सरप्लस फंड्स हैं और वो विदेश में अलग अलग जगह अन्य विकल्पों में उसका निवेश कर रहे हैं, और इसमें जो नया और ताज़ा विकल्प है वो प्रॉपर्टी खरीदना है, खासतौर से यूरोप के देशों में। सरकार को भारत सरकार को जो अन्य देशों के साथ ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन करना होता है, यानी वो देश अपने यहाँ की सूचनाएं भारत को भेजता है और भारत उनको अपनी सूचनाएं भेजता है, खासतौर पर OECD कंट्रीज के साथ जो कॉमन रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड तय किए गए हैं, सीआरएस तय किए गए हैं, उनके तहत सरकार को ये सूचना मिली कि पुर्तगाल, स्विट्जरलैंड और यूरोप के कई देशों में भारतीय अमीरों ने, एचएनआईज ने प्रॉपर्टीज खरीदी हैं, रियल एस्टेट खरीदी हैं और इसलिए इन्हें नोटिस भेजे गए हैं। ये वही प्रक्रिया है कि धीमे धीमे भारतीय पूंजी में यहाँ सरप्लस पूंजी अब धीमे धीमे अन्य निवेश विकल्पों की तरफ जा रही है और अब प्रॉपर्टी की डील इसमें यूएई भी शामिल है। तो इसका मतलब यह है कि इसका असर यह है कि अगर हाल फिलहाल के महीनों में भारतीयों ने सऊदी अरब में, दुबई में, सिंगापुर में या थाईलैंड में कहीं मकान खरीदे होंगे तो वो इस जांच पड़ताल के दायरे में आ सकते हैं।
नए ग्राहकों तक पहुँचने के लिए बैंक नए नए तरीके खोज रहे हैं। इसी दिशा में अब बैंक फिक्स डिपॉजिट के बदले बिना क्रेडिट हिस्ट्री वाले ग्राहकों को UPI के जरिए छोटे छोटे loan बांटने की तैयारी है। एनपीसीआई ने UPI सर्विस पर क्रेडिट लाइन की सुविधा शुरू करने का प्रस्ताव दिया है। इसके बाद ही अधिकांश प्राइवेट बैंक UPI के माध्यम से कर्ज बांटने की तैयारी में जुट गए हैं। सर, क्या यहां से ही UPI पर चार्ज लगाने का भी रास्ता निकल सकता है?
एफडी के अगेंस्ट loan एक पुरानी व्यवस्था है जो बैंक वैसे भी देते हैं, क्योंकि एफडी आपकी प्लेस और पैसा बैंक के पास है तो उस पर छोटा कर्ज दिया जा सकता है। UPI को कर्ज की व्यवस्था में लोकप्रिय बनाने के लिए ये पहल की जा रही है। आमतौर पर UPI का इस्तेमाल अभी पेमेंट में ही होता है, केवल पेमेंट सिस्टम के तौर पर इस्तेमाल होता है। लेंडिंग यानी कर्ज देना UPI के जरिए हाल में ही शुरू किया गया है। अभी कुछ महीने पहले ही प्रायोगिक तौर पर RBI ने अपनी मौद्रिक पॉलिसी में इसकी सिफारिश की थी कि ऐसा ऐसा किया जा सकता है जिससे कि आसानी से छोटे छोटे loan कॉस्ट इफेक्टिव ढंग से UPI के जरिए दिए जा सकें। लेकिन यहीं से बात सही है, यहीं से इस पर चार्ज लगना शुरू होगा, क्योंकि बैंक अगर ऐसी कोई सुविधा देते हैं जिसमें कर्ज भी UPI के जरिए जरिए दिया जाएगा तो उसमें थोड़ी बहुत शुल्क की संभावना बनती दिखाई दे रही है। और आपको याद होगा कि पिछले एक साल से फिनटेक कंपनियां भी इस बात की मांग कर रही हैं, banks भी इस बात की मांग कर रहे हैं कि UPI की सुविधा पर अब कुछ ना कुछ फीस लगाई जानी चाहिए।
वित्त मंत्रालय ने सरकारी जनरल बीमा कंपनियों को कारोबार बढ़ाने के बजाय सिर्फ मुनाफे वाले कारोबार पर ध्यान देने का सुझाव दिया है। सरकार ने हाल ही में नेशनल इंश्योरेंस, ओरिएंटल इंश्योरेंस और यूनाइटेड इंश्योरेंस में 7,250 करोड़ रुपए डाले हैं। वित्त मंत्रालय ने इन बीमा कंपनियों को मोटर और हेल्थ जैसे नुकसान वाले कारोबार से बाहर निकलने को कहा है। सर, फिर कौन से प्रोडक्ट ऐसे हैं जो केवल मुनाफे वाले हैं?
ये समझना मुश्किल है क्योंकि मोटर और हेल्थ ही दो महत्वपूर्ण जनरल इंश्योरेंस के प्रोडक्ट हैं और भारत में इनका बाजार तेजी से बढ़ रहा है। भारत में जो निजी कंपनियां इस समय जनरल इंश्योरेंस की कैटेगरी में बीमा बेच रही हैं उसमें सबसे ज़्यादा बिकने वाला बीमा ऑटो इंश्योरेंस है कि जो वैधानिक रूप से ज़रूरी है कार को खरीदने के साथ या किसी वाहन को खरीदने के साथ, और दूसरा हेल्थ इंश्योरेंस है जिसकी लोकप्रियता अब धीमे धीमे बढ़ रही है। दरअसल हो यह रहा है कि जो तीनों सरकारी बीमा कंपनियां new India insurance, general insurance और ओरिएंटल इंश्योरेंस, ये बाजार में बुरी तरह पिट रही हैं। सत्रह हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए इन फंड बैंक इन बीमा कंपनियों को सरकार को अभी बजट में देने पड़े हैं इनका घाटा पूरा करने के लिए। और इसके अलावा हेल्थ और और मोटर इंश्योरेंस के अलावा जो तीसरा सबसे बड़ा क्षेत्र दिखता है वो प्रॉपर्टी इंश्योरेंस का है, जो कि अलग-अलग जगह डिजास्टर्स के लिए के लिए प्रॉपर्टी दी जाती है। पर भारत में अभी प्रॉपर्टी इंश्योरेंस या जनरल इंश्योरेंस का ये हिस्सा बिल्कुल लोकप्रिय नहीं है और उसकी ज़रूरत भी है। भारत में क्लाइमेट चेंज के बाद भारत का जो प्रोटेक्शन गैप है, यानी टोटल संपत्ति और जिस संपत्ति पर बीमा मिलता है, इसका प्रोटेक्शन गैप 80 परसेंट से ज़्यादा है। यानी लगभग पूरी भारत की संपत्तियों में से 20 परसेंट संपत्तियां ऐसी हैं जो क्लाइमेट चेंज से प्रभावित चीज़ों होने पर उन पर बीमा की का रिटर्न मिल सकता है। तो कौन सी वो नई व्यवस्था है, कौन से नए वो प्रोडक्ट होंगे, ये बीमा कंपनियों को बताना होगा। पर इससे सरकार का संकेत है कि वो लंबे समय तक इन कंपनियों को मदद देने की स्थिति में शायद नहीं होगी।
सर, फिर जो निजीकरण की बात थी, एक कंपनी का निजीकरण की जो बात थी, वो भी अब फिर माना जाए कि ठंडे बस्ते में गई।
ये बात बजट से गायब हो गई, क्योंकि पिछले साल तक ये माना जा रहा था कि सरकार तीनों जनरल इंश्योरेंस कंपनी में से किसी एक कंपनी का निजीकरण करेगी और उसकी निजीकरण से निकली राशि को विनिवेश में शामिल किया जाएगा और शायद उससे इन दो कंपनियों की मदद भी की जाएगी। पर इस बार चूंकि पूरा बजट डिसइन्वेस्टमेंट के मामले में शांत था, कोई वाला बड़ा आ, बड़ी घोषणा बजट में नहीं थी और ना इन बीमा कंपनियों को लेकर इस ताजे बयान में सरकार की तरफ से कुछ कहा गया, तो ऐसा लगता है कि फिलहाल इन तीनों बीमा बीमा कंपनियों में से किसी एक के निजीकरण का प्रस्ताव फिलहाल टलता दिख रहा है।
आगे बढ़ते हैं दिन की सबसे बड़ी खबरों की तरफ। भारतीय शेयर बाजार में आज बड़ी गिरावट देखने को मिली। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी तीन फीसद से ज्यादा टूट गए। इसके अलावा स्मॉल कैप इंडेक्स में भारी गिरावट दर्ज की गई। ऐसा कोई सेक्टर नहीं रहा जिसमें बिकवाली हावी ना हो। सेक्टर इंडेक्स में सबसे ज्यादा गिरावट metal, realty, auto, media, oil, oil and gas और पीएसयू banks में देखी गई। लार्ज कैप शेयरों में Adani port, Tata motor, Tata steel, state bank, जिधर देखिए इन्फोसिस सबसे ज्यादा बिकवाली इन शेयरों में देखी गई। सर, क्या ऐसी वजह है, क्या अमेरिका में मंदी की बात कहना या मिडिल ईस्ट में जो तनाव बढ़ गया, वो क्या ऐसी वजह है आप मान रहे हैं जिसकी वजह से शेयर बाजार में ये गिरावट दिखी?
बाजार का सेंटीमेंट अचानक एक ऐसे आंकड़े को देखकर बिगड़ा जिसे बहुत सारे लोग अभी गले उतर, लोगों के गले नहीं उतर रहा, पर वो दो महत्वपूर्ण आंकड़े हैं जिन्होंने इस बात का संकेत दिया कि अमेरिकी अर्थव्यवस्था मंदी में खिसक सकती है। वो पहला आंकड़ा था अमेरिका में बेरोजगारी बढ़ने का, जो कि आमतौर पर पिछले दो साल से स्थिर स्थिति में थी, लेकिन अचानक जो आंकड़ा आया जिसके बारे में हमने पिछले सप्ताह आपको बताया था कि अमेरिका में बेरोजगारी दर हाल फिलहाल के महीनों में रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गई। दूसरा आंकड़ा वहां पर परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का आया, जो कि आज ही आया और उसमें उत्पादन में कमी के संकेत मिले। इन दो छोटे-छोटे आंकड़ों को पकड़कर बाजार में मंदी की संभावनाएं बनती दिखाई दी, पर लेकिन बाजार में मंदी की संभावनाएं इन दो आंकड़ों से और नहीं बनी, और भी कई चीजें पीछे पीछे घूम रही थी। वारन बफे की तरफ से, से एयर से एप्पल के स्टॉक में अपनी हिस्सेदारी घटाया जाना 50% के आसपास, इसने बाजार का सेंटीमेंट काफ़ी निगेटिव किया। बैंक ऑफ अमेरिका और बीवाईडी में उनके, उनकी सेल ऑफ का था। कुछ ऐसे चार्ट और कुछ ऐसे आंकड़े बाजार में दिखाई दे रहे थे जिससे लग रहा था कि अगर अमेरिका में ब्याज दरें कम होने में देरी हुई तो ये मंदी जल्दी आ जाएगी, और ये पूरा सेंटीमेंट ट्रैवल करते हुए दुनिया के बाजारों में पहुंच गया। इसी बीच आ, ईरान और इसराइल के बीच एक नई किस्म की जंग शुरू होने का या नए किस्म का वार शुरू होने का खतरा भी दिखाई दे रहा था, जिससे भी बाजार प्रभावित हुआ। हालाँकि उसे कितना असर पड़ा ये समझना मुश्किल है, क्योंकि कच्चे तेल की कीमतों में कोई बढ़ोतरी नहीं आई, वो भी पचहत्तर डॉलर के आसपास टिका हुआ है। लेकिन अमेरिका में मंदी की आशंका गहरी होती दिखाई दे रही है और इसने बाजार के सेंटिमेंट को प्रभावित किया। जापान के बाजार, चाइना के बाजार और यूरोप के बाजारों में चारों तरफ हमें गिरावट दिखी है।
सर, जापान और चीन का बाजार तो टूटा लेकिन वहां की करेंसी नहीं टूटी, वो तेज हो गई, ये क्या मतलब था?
दोनों दोनों अर्थव्यवस्थाओं ने अपेक्षा जैसी अपेक्षित होती है वैसी स्थिति दिखाई। डॉलर में कमजोरी की संभावना बनती दिखाई दी अमेरिका में मंदी की स्थिति में। जापान ने जापान ने जब पिछले हफ्ते ब्याज दरों में बढ़ोतरी की थी, हमने आपको Money Central में बताया था, उस ब्याज दरों में बढ़ोतरी के बाद जापानी येन को मजबूती मिली और येन के मजबूत होने के कारण युआन में हमें ये प्रतिक्रिया दिखाई दी। तो अब युआन, चाइनीज युआन सात महीने की ऊंचाई पर पहुंच गया, येन ऊंचाई पर पहुंच गया। इसका नतीजा यह हुआ कि जापान का शेयर बाजार आज बुरी तरह टूट गया, उस पर लोअर सर्किट लगा निफ्टी निकेई में और उसके बाद बाजार को उबारने की कोशिश की गई। तो अचानक मुद्राओं के और वित्तीय बाजारों में चौतरफा हलचल और उथल उथल पुथल मच गई है, इस संभावना को लेकर कि क्या अमेरिका से आने वाले अगले आंकड़े वास्तव में मंदी का संकेत होंगे। हालांकि विशेषज्ञ मान रहे हैं कि इन दोनों आंकड़ों के आधार पर आप मंदी की संभावनाएं नहीं आंक सकते, क्योंकि बहुत छोटे आंकड़े हैं और अभी अमेरिका की अर्थव्यवस्था में ऐसा कोई मजबूत क्लासिकल साइन नहीं दिखाई दे रहा है जिससे कि मंदी आएगी।
सर, एक और सवाल कि विदेशी निवेशक भारतीय बाजार से दूरी बनाए हुए थे, ये कहा जा रहा था कि डीआईआईज हैं, म्यूचुअल फंड का पैसा है, ये बाजार को बढ़ा रहा है, तेज कर रहा है। तो आज जो गिरावट बाजार में आई है, क्या ये डीआईआई बिकवाली कर रहे हैं या कोई और वजह है?
यह बड़ा दिलचस्प है देखना। यह भी माना जा रहा है कि पूरी दुनिया के शेयर बाजारों में हमने तेजी का लंबा दौर देखा। पिछले तीन साल दो साल से तेज तेजी चल रही, भारतीय शेयर बाजार में तो रिकॉर्ड तेजी चल रही है। तो ऐसा लगता है इसे बाजार कहीं ना कहीं किसी एक करेक्शन की का इंतजार कर रहा था और उसने एक छोटे से आंकड़े को, जो कि अमेरिका में, में बेरोजगारी बढ़ने का आंकड़ा था, इसे पकड़ लिया और उस सेंटिमेंट के सहारे बाजार में तेज गिरावट आई और इस गिरावट से बाजार में दोबारा एक्सेस का रास्ता बना है, क्योंकि वैल्यूएशंस बहुत आई हैं। भारतीय बाजार के बारे में आपको पता है वैल्यूएशन बहुत ऊंचे हैं और इसलिए निवेशकों को भीतर प्रवेश का मौका नहीं मिल रहा। तो माना जा रहा है कि इस करेक्शन के सहारे बाजार में नए निवेश की संभावना बनेगी। ये भी एक मंदी से ज़्यादा बाजार को वापस खरीदने लायक बनाने के लिए, के लिए की कोशिश है, क्योंकि बाजार यहाँ से गिरावट के बाद अगर कुछ और भी नहीं होता है तो भी वैल्यू बाइंग का विकल्प बनेगा। दूसरी बात ये मानी जा रही थी कि बाजारों ने गिरकर फेडरल रिजर्व और दुनिया भर के बैंकों पर दबाव बना दिया कि वो ब्याज दरों में कमी की प्रक्रिया जल्दी शुरू करें और खासतौर से जीरोम पावल पर जिस तरह से बाजार दो दिन से गिरे और आज गिरे और आज रात में अमेरिका के बाजारों की, की परिस्थिति क्या रहती इस रोशनी में हो सकता है फेडरल रिजर्व को अब सितंबर की मीटिंग में ब्याज दरों में, में कमी का ऐलान करना पड़े और इस तरह से बाजार ने गिरकर या डर या, या दबाव दिखाकर फेडरल रिजर्व को ये कोई संकेत देने की कोशिश की कि मंदी से रोकने के लिए ब्याज दरों में अब कटौती की ज़रूरत है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि यूरोप और ब्रिटेन में ब्याज दरों में कटौती शुरू हो गई है। तो भारतीय बाजार में विदेशी निवेशकों निवेशकों ने तो थोड़ी खरीदारी पिछले दिनों में की थी, लेकिन भारतीय निवेशकों के लिए या म्यूचुअल फंड निवेशकों के लिए ये एक मौका बना इस गिरावट के साथ कि वो निचले स्तर पर बाजार में प्रवेश कर सकें। लेकिन अभी परिस्थितियां डावाडोल हैं। भारत, अगर आप भारतीय सूचकांकों में खासतौर से जो वॉलेटिलिटी इंडेक्स है विक्स देखें वो काफ़ी ऊपर है, तो इसलिए आने वाले इस हफ्ते में शेयर बाजार में कोई निश्चित दिशा रहेगी इस बात की संभावना मुश्किल है। बाजार तेजी से उतार चढ़ाव में रहेगा।
पॉलिसी दरों पर फैसला लेने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की तीन दिन चलने वाली बैठक मंगलवार से शुरू होने जा रही है। ये बैठक ऐसे समय पर हो रही है जब अमेरिका में सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरों में बदलाव नहीं किया है और जापान के सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरें बढ़ाई हैं। माना जा रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक भी Repo Rate में किसी तरीके का बदलाव नहीं करेगा। सर, कोई चौंकाने वाला फैसला आएगा या जो है कि भाई अभी ऐसा ही रखो जैसा चल रहा है?
शुभम, तीन सिनेरियो हैं ब्याज दर के। जापान ने ब्याज दरें लंबे समय बाद बढ़ाई, लंबे दशक बाद बढ़ाई हैं। यूरोप में ब्याज दरें कम होने की प्रक्रिया शुरू हो गई है क्योंकि वहाँ मंदी स्पष्ट रूप से दिख रही है और अमेरिका के सेंट्रल बैंक ने ब्याज दरों में कमी के संकेत दिए हैं। इनके बीच भारत का रिजर्व बैंक गहरी दुविधा में है। अगर वो दुनिया की तरफ देखें तो उसे दो अलग अलग ध्रुव दिखते हैं, संकेत अलग अलग दिखते हैं, और भारतीय अर्थव्यवस्था की तरफ देखें तो खाद्य महंगाई रिकॉर्ड ऊंचाई पर दिखाई दे रही है और ऐसी स्थिति में ब्याज दरें कम करने का स्कोप या विकल्प नहीं बनता है मौजूदा परिस्थिति में। और चूंकि भारतीय अर्थव्यवस्था में कोई मंदी जैसे संकेत नहीं है, जैसे संकेत आपको अमेरिका में दिख रहे हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था में भी विकास दर ठीक है, यानी बाजार इस महंगे कर्ज पर भी, कर्ज की मांग भी बनी हुई है, इकोनॉमी में जो भी ग्रोथ है, जो कर्ज ले रहे हैं वो दिख रहा है। तो ऐसी स्थिति में RBI पर इस बात का कोई दबाव नहीं है कि ब्याज दरों में कमी की जा सके। संकेत यह है कि रिजर्व बैंक गवर्नर टिप्पणी करेंगे दुनिया की व्यवस्थाओं पर, भारतीय अर्थव्यवस्था की व्यवस्थाओं पर, लेकिन अभी फिलहाल जो भारत की Repo Rate है उसे साढ़े छह फीसदी पर अनचेंज रखेंगे। स्टांस पिछली बार ही, अपना नजरिया पहली पिछली बार ही RBI ने बता दिया था कि एकोमोडेटिव होगा, यानी गिरावट की तरफ होगा, कमी की तरफ होगा। तो अभी फिलहाल RBI ऐसा लगता है कि सितंबर में US फेड के नतीजे का इंतजार करेगा और अगर US फेड अपने अपने यहाँ ब्याज दरों में कटौती करता है तब भारत में ब्याज दर में कमी की संभावना बनती दिखाई देगी।
जीएसटी की दरों में बदलाव को लेकर कोई फैसला हो इससे पहले सीबीआईसी ने मौजूदा टैक्स व्यवस्था के तहत प्रोडक्ट क्लासिफिकेशन में बदलाव शुरू कर दिया है ताकि जीएसटी की मौजूदा व्यवस्था में आ रही दिक्कतों को दूर किया जा सके। इस बदलाव का मकसद टैक्स से जुड़े मामलों के निपटारों में तेजी लाना है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बजट में संकेत दिया था कि जीएसटी काउंसिल के जरिए जीएसटी की दरों में बदलाव किया जा सके। सर, कौन-कौन से क्लासिफिकेशन बदले जा सकते हैं?
जैसा हम आपको बराबर बताते रहे Money Central में कि जीएसटी में बड़े बदलाव की तैयारी शुरू हो गई और अगले यहाँ से अगले तीन महीने चार महीने तक जीएसटी में में छोटे छोटे स्तरों पर बदलाव देकर एक नई व्यवस्था लाने की तैयारी की जा रही है। फिटमेंट कमेटी होती है जीएसटी के अंदर जो अलग अलग टैक्स दरों के की के पुनर्गठन को पर काम करती है, उन्होंने तर्कसंगत बनाती है। तो सबसे पहली चुनौती जीएसटी के भीतर ये थी कि जो क्लासिफिकेशन से अलग अलग उत्पाद और सेवाओं का अलग अलग हेडिंग्स के तहत जिनको कि अलग अलग एचएसएन कोड कहा जाता है, उन्हें कैसे ठीक किया जाए। ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि उन्हें ठीक करने की प्रक्रिया शुरू हो गई हो गई है, जिसमें कि कुछ खाद्य उत्पाद हैं उनको लेकर, इसके अलावा कुछ और कॉस्मेटिक्स हैं इन्हें लेकर, इन पर पहले चरण में फिटमेंट कमेटी क्लासिफिकेशंस को चेंज कर रही है। दिशा ये है, अगर उस दिशा तक जीएसटी पहुंचता है और जो बदलाव होते हैं तो प्रस्ताव ये है कि जीएसटी की एक स्लैब खत्म की जाएगी, 15 परसेंट की स्लैब को मीडियन स्लैब बना दिया जाएगा जो कि रेवेन्यू न्यूट्रल रेट है, और कुछ उत्पादों को 18 फीसदी में, अट्ठाईस फीसदी से हटाकर 18 फीसदी में लाया जाएगा और कुछ उत्पादों को ऊपर के स्लैब में ले जाया जाएगा। ये व्यवस्था जो शुरू हो रही है।
भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश में राजनीतिक अस्थिरता बढ़ गई है। स्थानीय लोगों के हिंसक प्रदर्शन की वजह से बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना को देश छोड़कर भागना पड़ा है। शेख हसीना ने भारत में शरण ली हुई है। इस बीच बांग्लादेश की स्थिति को संभालने के लिए वहां की सरकार ने मोर्चा संभाला है। सेना प्रमुख ने कहा है कि बांग्लादेश में अब अंतरिम सरकार का गठन किया जाएगा। बांग्लादेश में राजनीतिक अस्थिरता का असर भारत पर भी पड़ सकता है, क्योंकि दोनों देशों के बीच कई वस्तुओं का व्यापार होता है। सर, क्या राजनीतिक वजह है केवल इस संकट की?
नहीं, केवल राजनीतिक वजह नहीं है। बांग्लादेश में जो आपको प्रत्यक्ष रूप से दिख रहा है छात्रों का प्रदर्शन, आरक्षण और एक तरह से तख्ता पलट और उसके बाद वहाँ से बांग्लादेश से शेख हसीना वाजिद का पलायन, ये सारी चीज़ों के बीच में इसके पीछे 2022 से शुरू हुआ घटनाक्रम है। और ये समझना जरूरी है कि जब अर्थव्यवस्थाएं डगमगाती हैं, डूबती हैं, तो ये स्थिति आती। और लगातार भारतीय उपमहाद्वीप में तीन साल के भीतर ये दूसरा ऐसा देश है जहां आर्थिक संकट से शुरू हुई समस्याएं राजनीतिक संकट तक पहुंच गई। हमने श्रीलंका में भी लगभग ऐसी ही परिस्थिति देखी थी। श्रीलंका डिफॉल्ट हुआ और महंगाई बढ़ी और लोग सड़क पर आ गए। बांग्लादेश को अगर हम करीब से देखें तो बांग्लादेश हाल फिलहाल के दशकों में एक सक्सेस स्टोरी था, तेज विकास दर वाला देश था, सात फीसदी के आसपास ऊंची विकास दर थी। लोग ये कह रहे थे बांग्लादेश निम्न आय वर्ग से मध्य आय वर्ग का देश हो जाएगा। 2022 में अचानक परिस्थितियां बदली। कोविड के बाद बांग्लादेश को एक्सटर्नल शॉक लगे, निर्यात में गिरावट आई क्योंकि बांग्लादेश का सबसे बड़ा स्रोत गारमेंट इंडस्ट्री थी जिसके निर्यात गिरे। उसके बाद फिर पेट्रोल डीजल की कीमतों से देश की अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई। बांग्लादेश को आईएमएफ के पास जाना पड़ा और उससे आईएमएफ से कर्ज के लिए मदद लेनी पड़ी, नहीं तो बांग्लादेश में मेल्टडाउन होने वाला था। गवर्नमेंट ने नए लोन्स भी लिए।
लेकिन बांग्लादेश का एक्सटर्नल डेट 2023 का आंकड़ा मैं पढ़ रहा हूँ, हूँ 100 बिलियन डॉलर से ऊपर पहुँच गया और इसके साथ अर्थव्यवस्था में कई तरीके की समस्याएँ, मंदी और बेरोजगारी बनना शुरू हुई और 2022 के बाद जो अर्थव्यवस्था में ढलान शुरू हुई वो अंततः राजनीतिक चुनौती में हमारे सामने आई, क्योंकि बेकारी बहुत ज़्यादा थी और सबसे बड़ी चीज़ ये कि बांग्लादेश में पिछले दो साल के अंदर महँगाई ने लोगों को बुरी तरह त्रस्त कर दिया, कम आय वाला देश था और उसका नतीजा आज हम बांग्लादेश में इस तरीके के राजनीतिक संकट के ऊपर देख रहे हैं कि वहाँ तख्ता पलट हो गया और सेना अंतरिम सरकार बनाने की तैयारी कर रही है।
आगे बढ़ते हैं झटपट खबरों की तरफ। मारुति सुजुकी इंडिया ने चालू वित्त वर्ष के दौरान अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार लॉन्च करने की घोषणा की है। कंपनी के चेयरमैन आरसी भार्गव ने कहा है कि कंपनी कार्बन उत्सर्जन को कम करने और पेट्रोल डीजल की खपत को कम करने के लिए strong hybrid, biogas, flex fuel और सीएनजी जैसी पर्यावरण अनुकूल टेक्नोलॉजी को भी बढ़ावा देना जारी रखेगी। एक दशमलव चार छह लाख करोड़ रुपए की संपत्ति वाला Bajaj group of health care sector में उतरने की तैयारी कर रहा है। इसके तहत देश के सभी मेट्रो शहरों में हॉस्पिटल चेन की स्थापना की जाएगी। मुकुंद इंडस्ट्री के corporate strategy head Neeraj Bajaj इस प्रोडक्ट प्रोजेक्ट को देखेंगे। ग्रुप एक बार बड़ी रकम लगाने के बजाय नए बिजनेस के प्रदर्शन के आधार पर कई चरणों में निवेश करने की योजना बना रहा है। Indian computers emergency response team ने एप्पल डिवाइस में कुछ गंभीर खामियों को लेकर अलर्ट जारी किया है। सर्ट इन ने अपने अलर्ट में कहा है कि Apple iPhone, Vision Pro handset, Mac, iPad और एप्पल वॉच के सॉफ्टवेयर में कई खामियां पाई गई हैं, जिनका उपयोग साइबर हमलावरों की तरफ से यूजर्स की संवेदनशील जानकारी तक पहुंचने और सिस्टम में जासूसी के लिए किया जा सकता है। सर, कोई टिप्पणी आपकी?
अगर आप आईफोन यूज़ करते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग आईफोन यूज़ करते हैं, तो आपके लिए सूचना बेहद ज़रूरी है। सर्ट इन ने ये चेतावनी दी है कि भारत में आईफोन, आईपैड और और एप्पल वॉच के जो पुराने सॉफ्टवेयर संस्करण हैं उन पर साइबर अटैक का हमला, साइबर अटैक का खतरा है। एप्पल आईओएस का जो वर्जन 17.6 से पहले का वर्जन है, एप्पल आईपैड ओएस का जो सेवन पॉइंट सेवनटीन पॉइंट सिक्स से पहले का वर्जन है, इन पर सबसे ज़्यादा खतरा है। अगर आपके पास ऐसे वर्जन हैं और इन, इनसे इनका आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको अपना सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहिए। इसके अलावा सेवनटीन, sixteen point seven point nine और आईओएस के सिक्स क्या का भी यही वर्जन 16.7.9 पर भी साइबर अटैक का खतरा है। एप्पल मैक में जो सोनामा का वर्जन है 14.6 वाला और एप्पल वेंचुरा का जो वर्जन है 13.6.8 वाला, इन पर भी साइबर अटैक का खतरा है।
तो ये था हमारा आज का Money Central. कल फिर मिलेंगे नए संस्करण के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।